आज आपको कनेर के कुछ ऐसे औषधीय प्रयोग और फायदे बताने वाले हैं जो आपने अभी तक नहीं देखे होंगे और ना ही सुने होंगे। कनेर एक बहुत ही प्रभावशाली औषधीय पौधा है जो सभी प्रकार के चर्म रोग, गंजापन, सफेद बालों की समस्या, बालों का झड़ना, दांतों के सभी प्रकार के रोग, बवासीर, पथरी, कुष्ठ रोग, नपुंसकता, सर्पदोष आदि विभिन्न बीमारियों को दूर करने का विशेष गुण रखता है। इस कनेर की संपूर्ण जानकारी के लिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, क्योंकि जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है। कनेर के पेड़ भारतवर्ष में लगभग सभी स्थानों पर देखे जा सकते हैं और सड़कों के किनारे यह बहुत ही अधिक मात्रा में मिलते हैं, क्योंकि प्रदूषण को रोकने के लिए सड़कों के किनारे इनके पेड़ों का रोपण किया जाता है। आप देख सकते हैं कि सड़क के दोनों किनारे कनेर ही कनेर के पेड़ लगे हुए हैं। कनेर की वैसे तो कई प्रजातियां होती हैं और सभी के औषधीय गुण थोड़े-थोड़े अलग होते हैं, जैसे कि पीला कनेर, केसरिया रंग का कनेर, सफेद रंग का कनेर, लाल रंग का कनेर, नीला कनेर और भी कुछ कनेर होते हैं जो इसी के भेद हैं। हम जो आपको बता रहे हैं यह पीला कनेर है और इसके तीन भेद होते हैं, सफेद, नारंगी और पीला रंग। वैसे इसकी पहचान कराने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि अधिकतर सभी लोग इस कनेर के बारे में जानते हैं और इस पेड़ को पहचानते हैं। इसके पत्ते इस तरह के होते हैं और इस पर इस तरह के फल लगते हैं जिनके अंदर कठोर गुठली होती है और गुठली के अंदर बीज निकलते हैं। इस प्रकार के इसके पत्ते होते हैं जो लंबे, पतले और मोटे होते हैं। कनेर पर इस तरह के सुंदर फूल लगते हैं जिनमें किसी प्रकार की खुशबू नहीं आती है। इस कनेर की सबसे खास बात यह है कि यह पेड़ हमेशा ही हरा भरा रहता है, यानी कि साल भर ही आप इसको हरा भरा फल फूल से लगा हुआ देख सकते हैं। पंद्रह बीस फीट तक का यह पेड़ ऊंचा हो जाता है। अब एक बात और आप जान लीजिए इस कनेर की कि यह कनेर जहरीला होता है, इसलिए किसी भी प्रकार का प्रयोग करने से पहले इसका शोधन कर लेना चाहिए या फिर अपने वैद्य की सलाह अनुसार ही इसका खाने में प्रयोग करें, वरना आपको हानि होगी। वैसे इसके अधिकतर प्रयोग बाह्य प्रयोग होते हैं और हर व्यक्ति को सिर्फ इसके बाह्य प्रयोग ही करना चाहिए, खाने में इसका प्रयोग ना करें। लेकिन सारे प्रयोग हम आपको बताते हैं ताकि आपका ज्ञान बढ़े। इस कनेर के पेड़ को हो सकता है आप किसी और नाम से जानते हो, क्योंकि अलग-अलग क्षेत्रों में इसको अलग-अलग नाम से जाना पहचाना जाता है। इसके कुछ नाम है जैसे कि संस्कृत में इसको पीत कनेर, पीत कणवीर, दिव्य फूल, पीला कनेर, अंग्रेजी में yellow oleander, lucky tree nut, Kannada में कंडुकासी, गुजराती में पीला कनेर, ओरिया में कोनयार फूल, बंगाली में कोकला फूल, कलके फूल और नेपाली में पीला कनेर, मराठी में मराठी में पिलहम कंढेर और मलयालम में पच्चा रली आदि नाम से जाना पहचाना जाता है। और इसका वनस्पतिक नाम है थीवेटिया पेरुवियाना।
तो आप भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप कौन से क्षेत्र में रहते हैं और उसको क्या नाम से जानते हैं, क्योंकि आपकी दी हुई जानकारी किसी के काम आ सकती है। तो चलिए अब जानते हैं इस कनेर के औषधीय फ़ायदे और औषधीय गुण। पीला कनेर बाहरी रूप से प्रयोग करने पर कुष्ठघन, वाणशोधक, वाणरोपक तथा शोधहर। यह कुष्ठ, वाण तथा शोध में और विशेषकर उपदंश और फिरंग में लाभकारी होता है। यह कफ वात शामक, रक्त शोधक, श्वासहर, ज्वार घन, विषघन, ज्वार शामक, दीपन, मूत्रल, विदाही तथा भेदन है। यह कनेर यदि उचित मात्रा में सेवन किया जाए तो बहुत ही लाभ करता है, लेकिन अनुचित मात्रा या मात्रा से अधिक सेवन करने पर यह आपके लिए खतरनाक भी हो सकता है, हृदय की गति रुक भी सकती है, क्योंकि यह हृदय पर बहुत प्रभाव डालता है। चलिए अब जानते हैं कनेर के कुछ औषधीय प्रयोग, जिनकी जानकारी आपका ज्ञान बढ़ाएगी तथा आप विभिन्न रोगों को भी दूर कर पाएँगे। तो ध्यानपूर्वक वीडियो को देखिएगा। सिरदर्द को दूर करने के लिए कनेर के विशेष प्रयोग किए जा सकते हैं, जैसे कि कनेर के पत्तों को छाया में सुखाकर बारीक चूर्ण बनाकर रख लें और फिर इस चूर्ण को चुटकी भर लेकर नाक में ज़ोर से सूंघने से छींकें आती हैं और सिर दर्द तुरंत ठीक हो जाता है। इसी प्रकार से एक और प्रयोग है, कनेर के फूल और आंवला को कंजी के तेल में घिसकर माथे पर लेप करने से भी सिर दर्द की समस्या ठीक हो जाती है। कनेर बालों की समस्याओं को दूर करने के लिए विशेष गुण रखता है। इसके पत्तों को मेहंदी की तरह पीसकर गंजे सिर पर लगाने से बाल दोबारा उगने लगते हैं। यह एलोपेसिया की समस्या में बहुत ही कारगर है। इसके पत्तों का रस निकालकर लगाने से एलोपेसिया ठीक हो जाता है। सफ़ेद बालों की समस्याओं को भी इस कनेर के द्वारा दूर किया जा सकता है। जिन लोगों के बाल समय से पहले ही सफ़ेद हो गए हैं, वह यह प्रयोग कर सकते हैं। कनेर और छोटी दूधी को समान मात्रा में लेकर गाय के दूध में घिसकर बारीक पेस्ट बना लें और फिर इसको बालों की जड़ों में लगाने से सफ़ेद बाल काले होने लगते हैं और जो नए बाल उगेंगे वह भी काले उगेंगे। यह इसका गुप्त प्रयोग है। इसके बाद यह कनेर दांतों के लिए भी बहुत लाभकारी है। सफ़ेद कनेर की दातुन करने से दांतों के सभी प्रकार के रोग दूर होते हैं, जैसे कि दांतों में कीड़ा लगा होना, दांतों का हिलना, दांतों की जड़ें कमज़ोर होना, मसूड़ों पर सूजन, मसूड़ों से खून आना आदि समस्याएँ कनेर की दातुन करने से ठीक हो जाती हैं। कनेर सभी प्रकार के चर्म रोगों को दूर करने के लिए बहुत ही उत्तम दवा है और इसको अलग अलग तरीके से प्रयोग किया जा सकता है। कनेर के पत्ते, लाल चंदन, हल्दी, चमेली के पत्ते, नीम के पत्ते, सप्तपर्णी के पत्ते, इन सभी को समान मात्रा में लेकर तेल में मिलाकर कल्क बना लें, यानी कि इसका पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को घाव पर और कुष्ठ पर लगाने से बहुत ही अच्छे लाभ मिलते हैं और आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है। इसी प्रकार से एक अलग प्रयोग है, कनेर की छाल को पानी के साथ घिसकर, छाल यानी कि इस पेड़ का जो तना होता है, इसका जो ऊपरी परत होती है यह छाल है। इस छाल को पानी के साथ घिसकर उपदंश और घाव पर लगाते हैं तो, यानी कि उस पर लेप करते हैं तो घाव बहुत ही जल्दी भर जाता है।
नपुंसकता रोग में कामेंद्रियों की शिथिलता में 10 ग्राम सफ़ेद कनेर की जड़ को पीसकर 20 ग्राम देसी घी में पकाएँ और फिर उसको ठंडा करके कामेंद्रियों पर मालिश करने से कामेंद्रियों की शिथिलता दूर हो जाती है। बहुत ही सरल और कारगर उपाय है। जोड़ों के दर्द की समस्या में कनेर के पत्तों को पीसकर तेल में मिलाकर गुनगुना करके जोड़ों के दर्द पर लेप करने से जोड़ों के दर्द बहुत ही जल्दी ठीक हो जाते हैं। चर्म रोगों में दांत को दूर करने के लिए कनेर की जड़ की छाल को तेल में पकाकर छान कर रख लें और इस तेल को दांत पर लगाने से दांत ठीक हो जाता है और यह कुष्ठ में भी काम करता है। खुजली रोग में नारियल के तेल को कनेर में सिद्ध करके प्रयोग करें तो खुजली रोग बहुत ही जल्दी मिट जाता है। या फिर आप इसके फूलों को जैतून के तेल में घिसकर दांत खाज खुजली पर लगाते हैं तो बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है। दांत खाज खुजली मिटाने के लिए पीले कनेर के फूलों को जैतून के तेल में घिसकर लेप करने से भी खुजली ठीक हो जाती है। कनेर के पत्तों को पानी में उबालकर नहाने से चर्म रोग ठीक होते हैं तथा यह कुष्ठ में बहुत ही अच्छा लाभ करता है। कनेर एक जीवाणुनाशक पौधा है और इसके पत्तों को तेल में पकाकर मालिश करने से चमड़ी के रोग दूर होते हैं और जिन लोगों को पसीने के कारण फंगस हो जाता है, उसमें यह तेल बहुत ही फ़ायदा करता है। यदि घाव पुराना है और घाव भर नहीं रहा है या उसमें कीटाणु लग गए हैं तो कनेर में सिद्ध किए हुए तेल को लगाने से घाव जल्दी भरता है और उसके कीटाणु भी मर जाते हैं। काफ़ी जगह पर इन कनेर के पत्तों के प्रयोग से कीटनाशक भी बनाया जा सकता है। इसके पत्तों को पानी में उबालकर काढ़ा बनाएँ और उस काढ़े को घर में रखे हुए कूलर, आसपास की नालियों में या फिर जहाँ पर पानी जमा है, वहाँ पर डाल देने से वहाँ पे कीड़े मकोड़े नहीं पनपते हैं। वैसे तो इस कनेर का खाने में भी प्रयोग किया जाता है, लेकिन इसका प्रयोग बिना वैद्य के सलाह के अनुसार नहीं करना चाहिए। इसकी जड़ का चूर्ण अल्प मात्रा में दूध के साथ लेने से अफीम खाने की आदत छूट जाती है। कनेर के पत्ते सांप के जहर को उतारने में भी लाभकारी होते हैं। कनेर के पत्तों का रस सर्पदंश वाले रोगी को थोड़ी थोड़ी मात्रा में पिलाते रहने से सर्प विष उतर जाता है। इसका रस पिलाने से या फिर इसके पत्तों को खिलाने से उल्टी आ जाती है और जहर उतरने लगता है। लखवा रोग दूर करने के लिए एक बहुत ही विशेष प्रकार का प्रयोग है जो आप कर सकते हैं। सफ़ेद कनेर की जड़ की छाल, सफ़ेद गुंजा की दाल तथा काले धतूरे के पत्ते सभी को समान मात्रा में लेकर इनका कल्क तैयार करना है। उसके बाद कल्क की मात्रा बराबर तेल और कल्क की मात्रा से चार गुना पानी एक लोहे की कढ़ाई में डालकर पकाएँ और जब सिर्फ़ तेल शेष रह जाए तब ठंडा करके कपड़े से छान कर रख लें। यह दवा बनाते समय जल्दबाजी न करें, मंद मंद आँच पर इसको पकाएँ। फिर इस तेल को छान कर रखने के बाद इस तेल की थोड़ी थोड़ी मात्रा लेकर नियमित मालिश करने से पक्षाघात यानी कि लकवा धीरे धीरे ठीक होने लगता है। जिन लोगों को अचानक लकवे का अटैक आया है, वह शुरुआत में ही इसका प्रयोग करें तो बहुत ही जल्दी रिकवर हो जाते हैं।
वैसे तो इस कनेर के और भी काफी सारे अनगिनत औषधीय फायदे हैं जो एक वीडियो में बताना संभव नहीं है। उम्मीद करते हैं आज की जानकारी आपके लिए बहुत ही लाभकारी रही होगी। हमारी इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी मित्रों के साथ शेयर करें। यदि आपको हमारा चैनल पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई सवाल या फिर कोई विचार है या फिर आप हमें कुछ सलाह देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट के माध्यम से जरूर बता सकते हैं। फिर मिलते हैं आपको एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में। नमस्कार।